Hello everyone, once again welcome to our study channel Utkrisht Academy Ayodhya. आज है 2 अगस्त, तो आज के इस वीडियो में हम 2 अगस्त से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि आइवरी कोस्ट के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? ऑप्शंस है हमीद बाकायको, एमादुगोन कूलीबली, हिचेम मचीची या मिखाइल मिसुस्टीन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि हमीद बाकायको। तो ये हैं हमीद बाकायको, जिन्हें अभी हाल ही में आइवरी कोस्ट का नया प्रधानमंत्री बनाया गया है। तो ये बन गए हैं आइवरी कोस्ट के नए प्रधानमंत्री। ये रक्षा मंत्री थे आइवरी कोस्ट के, जिन्हें अभी हाल ही में देश के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। पूर्व प्रधानमंत्री जिनका नाम था एमादुगोन कूलीबली, इनका हाल ही में निधन हो गया था, जिसके बाद अब हमीद बाकायको को देश का नया प्रधानमंत्री बनाया गया है। आइवरी कोस्ट की बात करें तो यहाँ की राजधानी है यामोसुक्रो व यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है अलासेन ओतारो और अब नए प्रधानमंत्री बन गए हैं हमीद बाकायको। अदर ऑप्शंस को डिस्कस करें तो ये हैं हिचेम मचीची, जिन्हें अभी हाल ही में ट्यूनीशिया का नया प्रधानमंत्री बनाया गया है, और ये हैं मिखाइल मिसुस्टीन, जिन्हें अभी हाल ही में रसिया का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। तो इनके नाम आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि किस देश के पूर्व राष्ट्रपति ली तेंग हुई का निधन हो गया? ऑप्शन है तंजानिया, ताइवान, सूरीनाम या पोलैंड। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि ताइवान। अभी हाल ही में ताइवान के पूर्व राष्ट्रपति ये हैं ली तेंग हुई, जिनका निधन हो गया था। इन्होंने ताइवान के राष्ट्रपति के रूप में पूर्ववर्ती चियांग चिंग कू के निधन के बाद उन्नीस सौ अट्ठानबे से 2000 तक कार्य किया था। तो इनका नाम आपको याद रखना है। अब ये किसी देश के राष्ट्रपति का निधन हुआ तो अभी हाल ही में तंजानिया के राष्ट्रपति जिनका नाम था बेंजामिन उमकापा, बेंजामिन उमकापा का भी हाल ही में निधन हुआ था। और ये कहाँ के राष्ट्रपति थे? ये थे तंजानिया के राष्ट्रपति। तो इनका नाम आपको याद रखना है। अदर ऑप्शंस को डिस्कस करें तो ये है सूरीनाम। अभी हाल ही में सूरीनाम का नया प्रधानमंत्री राष्ट्रपति बनाया गया है चंद्रिका प्रसाद संतोखी को। तो चंद्रिका प्रसाद संतोखी को सूरीनाम का नया राष्ट्रपति बनाया गया है। वहीं आंड्रेस डूडा को पोलैंड का नया प्रधानमंत्री बनाया गया है। तो इनके नाम भी आप याद रखेंगे। अब ये जो ली तेंग हुई थे, इन्हें हम ताइवान के लोकतंत्र के जनक के रूप में भी जाने जानते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की छठी बैठक की अध्यक्षता किसने की? ऑप्शन है रूस, भारत, चीन या दक्षिण अफ्रीका। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि रूस। अभी हाल ही में ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की छठी बैठक का आयोजन किया गया और इसकी अध्यक्षता की रूस ने। Federative Republic of Brazil, Republic of China व दक्षिण अफ्रीका गणराज्य के पर्यावरण मंत्रियों ने वीडियो सम्मेलन के माध्यम से आयोजित बैठक में भाग लिया।
इस बैठक की जो अगली बैठक होगी उसकी मेजबानी भारत करेगा। कब? 2021 में। तो अगली बैठक की मेजबानी भारत करेगा। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया। ब्रिक्स की बात करें तो ये उभरती राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थाओं का एक समूह है। इसकी स्थापना हुई थी 2009 में और तब इसमें साउथ अफ्रीका नहीं शामिल था और इसे हम ब्रिक के नाम से जानते थे। 2010 में साउथ अफ्रीका के इसमें शामिल होने के बाद इसे हम ब्रिक्स के नाम से जानने लगे। अब इसका, इसकी जो अध्यक्षता थी वो रूस ने की, तो रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, वह यहाँ के नए प्रधानमंत्री बने हैं मिखाइल मिशुस्टिन। यहाँ मुद्रा चलती है रूसी रूबल और यहाँ की जो राजधानी है वो है मास्को। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस मंत्रालय ने स्कॉच गोल्ड अवार्ड जीता है? Ministry of tribal affairs, ministry of earth sciences, आवास व शहरी मंत्रालय या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि जनजातीय मंत्रालय। अभी हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स यानी जनजातीय मंत्रालय ने Skoch award, Skoch gold award जीता है। यह अवार्ड सक्षम आईटी योजनाओं के माध्यम से आदिवासियों के सशक्तिकरण परियोजनाओं के लिए मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स को दिया गया है। तो ये जो छाछठवीं स्कॉच 2020 प्रतियोगिता हुई, ये India response to Covid through digital governance नाम से आयोजित की गई थी। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने डिजिटल इंडिया ई गवर्नेंस 2020 प्रतियोगिता में भाग लिया था। तो ये याद रखिएगा कि किस मंत्रालय ने स्कॉच गोल्ड अवार्ड जीता है, तो ये जीता है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स। अब इसके वर्तमान मंत्री कौन है? तो उनका नाम है अर्जुन मुंडा। जनजातीय मंत्रालय के वर्तमान मंत्री हैं अर्जुन मुंडा, तो इनका भी नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2020 परसिवरेंस रोवर मिशन का शुभारंभ किसने किया है? ऑप्शन है नासा, यूएलए, जाक्सा या एक व दो दोनों। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एक व दोनों। हाल ही में national aeronautics and space administration ने United Launch Alliance Atlas V rocket के साथ Mars 2020 Perseverance rover mission launch किया है। फ्लोरिडा में Cape Canaveral air force station पर स्पेस लॉन्च कॉम्प्लेक्स से Mars 2020 Perseverance rover mission शुरू किया गया है। इस मिशन की शुरुआत प्राचीन जीवन के संकेतों की खोज करने व नमूने एकत्र करके पृथ्वी पर वापस भेजने के लिए नासा द्वारा की गई है। तो अभी हाल ही में नासा और यूएलए ने मिलकर मार्च 2020 परसिवरेंस रोवर मिशन का शुभारंभ किया है, तो ये भी आप याद रखेंगे। बात करें नासा की, तो नासा की फुल फॉर्म होती है national aeronautics and space administration. इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी यूएसए में है और नासा के जो एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेटर हैं इनका नाम है जिम ब्रिडेनस्टाइन। तो इनका नाम भी आप याद रखेंगे, ये नासा के एडमिनिस्ट्रेटर हैं जिम ब्रिडेनस्टाइन।
और ये जो जाक्सा है ये जापान की स्पेस एजेंसी है। तो ये याद रखिएगा कि Mars 2020 Perseverance rover mission NASA ने इसका शुभारंभ किया है यूएलए के साथ मिलकर। क्वेश्चन है कि हाल ही में बांग्लादेश परियोजना के लिए एक ऋण समझौते पर किसने हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी बांग्लादेश में बिजली परियोजना के लिए एक ऋण समझौते पर किसने हस्ताक्षर किए हैं, इसका आंसर बताना है। ऑप्शन है आर पावर, जेरा, एनटीपीसी या नन ऑफ द अबव। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि आर पावर। आर पावर यानी कि रिलायंस पावर ने जापानी ऊर्जा प्रमुख यानी जेरा के साथ बांग्लादेश में अपनी नई गैस आधारित थर्मल पावर उत्पादन परियोजना के लिए बैंक्स के एक समूह के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह समझौता बांग्लादेश के मेघना घाट में एक नई 745 मेगावाट प्राकृतिक गैस संयुक्त चक्र बिजली परियोजना के लिए लगभग 642 मिलियन डॉलर का पूरा वित्त प्रदान करेगा। तो 642 मिलियन डॉलर डॉलर लगभग चार हज़ार सात सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए का ये समझौता पूरा वित्त प्रदान करेगा। बात करें रिलायंस पावर की तो इसके जो चीफ हैं इनका नाम है अनिल अंबानी। तो ये आपको याद रखना है कि रिलायंस पावर ने जापानी ऊर्जा प्रमुख जेरा के साथ मिलकर बांग्लादेश में अपनी नई गैस आधारित थर्मल पावर उत्पादन परियोजना के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किसने micro small and medium enterprises Saksham portal launch किया है? ऑप्शन हैं सिडबी, ट्रांस यूनियन सिबिल, इरडा या ऑल ऑफ द अबव. तो इसका सही आंसर होगा option number one and option number two. हाल ही में सिडबी ने ट्रांस यूनियन सिबिल के सहयोग से micro small and medium enterprises के लिए one stop knowledge portal launch किया है। एमएसएमई सक्षम एक व्यापक फाइनेंशियल एजुकेशन व नॉलेज का मंच है जिससे समय पर और सस्ती वित्तीय सहायता प्रदान की जा सके। सिडबी की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म होती है small industries development bank of India. ये भारत की स्वतंत्र फाइनेंशियल संस्था है जो सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों की वृद्धि और विकास के लक्ष्य से स्थापित की गई है। वर्तमान में जो सिडबी के अध्यक्ष हैं इनका नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा। तो ये वर्तमान में सिडबी के अध्यक्ष हैं। सिडबी का जो हेडक्वार्टर है वो लखनऊ में स्थित है। तो ये याद रखिएगा कि एमएसएमई सक्षम पोर्टल लॉन्च किया है small industries development bank of India ने, किसकी सहायता से? ट्रांस यूनियन सिबिल के सहयोग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस भारतीय लेखक के उपन्यास बर्न्ट शुगर को प्रतिष्ठित बुकर अवार्ड 2020 के लिए चुना गया है? रुचिका तोमर, कृतिका पांडे, अरुंधति रॉय या अवनी दोषी। तो ये इसका सही आंसर होगा अवनी दोषी। अभी हाल ही में अवनी दोषी के उपन्यास बर्न्ट शुगर को प्रतिष्ठित बुकर अवार्ड 2020 के लिए चुना गया है। इनके साथ ही तेरह अन्य राइटर्स को भी चुना गया है, लेकिन भारत से चुनी गई हैं अवनी दोषी। यह पुरस्कार अंग्रेजी भाषा के उपन्यास के लिए दिया जाता है और अब तक यह कुल पाँच भारतीयों को मिल चुका है। किसे किसे मिला है? तो ये मिला है वी एस नायपॉल को, अरुंधति रॉय को, सलमान सलमान रश्दी को, किरण देसाई को व अरविंद अडिग को। तो ये पांच भारतीयों को अब तक मिल चुका है और 2020 के प्रतिष्ठित बुकर अवार्ड के लिए चुनी गई हैं अवनी दोषी अपने किस उपन्यास के लिए? तो अपने उपन्यास बर्न शुगर के लिए। इसकी स्थापना हुई थी, इस पुरस्कार की जो स्थापना हुई थी वो 1969 में हुई थी। अदर ऑप्शंस को डिस्कस करें तो ये हैं रुचिका तोमर। रुचिका तोमर को भी हाल ही में पेन हेमिंगवे पुरस्कार से सम्मानित किया गया था इनके डेब्यू उपन्यास ए प्रेयर फॉर ट्रेवलर्स के लिए। कृतिका पांडे को भी हाल ही में एशिया के कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज से सम्मानित किया गया है, तो इनके नाम भी आप याद रखेंगे। वहीं अरुंधति रॉय को भी बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जिन लुकुन को निम्नलिखित में से किस बैंक के अध्यक्ष के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए चुना गया है? ऑप्शन हैं Asian investment, Asian infrastructure investment bank, Asian development bank, new development bank या वर्ल्ड बैंक। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक। अभी हाल ही में एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक के अध्यक्ष के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए चुना गया है जिन लुकुन को। 28 जुलाई 2020 को एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की पांचवी वार्षिक बैठक के दौरान यह घोषणा की गई थी, जिनका दूसरा कार्यकाल 16 जनवरी 2021 से शुरू होगा। बात करें AIIB की, तो ये एशिया पैसिफिक रीजन में बेसिक ढांचे के निर्माण का समर्थन करने के उद्देश्य से स्थापित किया गया है और इसका हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में स्थित है। अभी हाल ही में एडीबी की बात करें तो अभी हाल ही में एशियन डेवलपमेंट बैंक का उपाध्यक्ष बनाया गया है अशोक लवासा को। किसको? अशोक लवासा को अभी हाल ही में एडीबी का बनाया गया है उपाध्यक्ष। और अभी हाल ही में एडीबी ने कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रति सरकार की आपातकालीन प्रतिक्रिया का समर्थन करने के लिए अपने एशिया प्रशांत आपदा प्रतिक्रिया कोष से भारत को तीन मिलियन अमेरिकी डॉलर के अनुदान की भी मंजूरी दी है। न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात करें तो ये ब्रिक्स देशों का एक बैंक है और अभी हाल ही में इसका नया अध्यक्ष बनाया गया है मार्कोस ट्राइजो को। मार्कोस ट्राइजो को अभी हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया अध्यक्ष बनाया गया है, तो इनका भी नाम आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य एक मास्क अनेक जिंदगी नामक जागरूकता अभियान शुरू करने जा रहा है? एक मास्क अनेक जिंदगी, तो ये अभियान शुरू करने जा रहा है मध्य प्रदेश। ये एक अवेयरनेस कैंपेन है जिसमें मास्क के प्रति लोगों को जागरूक किया जाएगा और इसमें निःशुल्क मास्क भी वितरित किए जाएंगे व मास्क न पहनने वालों से चालान भी लिया जाएगा। तो ये एक अवेयरनेस कैंपेन है जो कि मध्य प्रदेश में चलाया जा रहा है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश ने हाल ही में किल कोरोना नामक अभियान भी चलाया था कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए, तो ये भी आप याद रखेंगे। बात करें मध्य प्रदेश की, तो अभी हाल ही में मध्य प्रदेश का नया राज्यपाल आनंदीबेन पटेल को बनाया गया है, पूर्व राज्यपाल लालजी टंडन के निधन के पश्चात। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान।
यहाँ के राष्ट्रीय उद्यानों की बात करें तो यहाँ स्थित है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, संजय राष्ट्रीय उद्यान, पेंच राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार व जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान। अभी यहाँ पे जीवन अमृत योजना भी शुरू की गई थी कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए, इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ावा देने के लिए। और जीवन शक्ति योजना भी शुरू की गई थी जिसके द्वारा महिलाओं के द्वारा मास्क बनाया जा रहा था और उनकी कमाई के लिए यह योजना शुरू की गई थी। तो इसे भी आप याद रखेंगे। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे ये है कि 2020 के वॉन कर्मन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है के सिवन, सुमन गवानी, विनय वधवार या सुनील यादव। इसका सही आंसर आपको आंसर बॉक्स में कमेंट, कमेंट करके बताना होगा। कल का हमारा क्वेश्चन था कि भारत की पहली राज्य स्तरीय ई लोक अदालत कहाँ शुरू की गई है? ऑप्शन थे छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल या बिहार। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि छत्तीसगढ़। अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ के बिलासपुर जिले में भारत की पहली राज्य स्तरीय ई लोक अदालत की शुरुआत की गई है। लंबित मामलों को तेजी से निपटाने के लिए यह इस तरह का पहला प्रयास है और इसका उद्घाटन हाई कोर्ट के chief justice P R Ramachandra Menon ने किया था। तो ये भी आप याद रखेंगे। बात करें छत्तीसगढ़ की तो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, यहाँ के राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके। तो ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट करंट पॉइंट्स और उनसे रिलेटेड की फैक्ट। आज का ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारे उत्कृष्ट एकेडमी के ऐप से भी जुड़ सकते हैं। ऐप जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को Follow करके ऐप को Install करें, Register करें और हमसे जुड़ें। कल मिलेंगे कुछ नए करंट पॉइंट के साथ, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।